हम लोग खा चुके हैं कि इंग्लिस क्या होगी इसे इंग्लिस में हम कैसे कहेंगे तो चलिए इस सेंटेंस को इंग्लिस में ट्रांसलेट करते हैं हम लोग या हम दोनों को इंग्लिस में वी कहते हैं और खाना को इंग्लिस में इट कहते हैं इट हम लोग खाच चुके हैं जिस वाकिय के अंत में चुके हैं रहता है वो present perfect tense का sentence होता है और यह present perfect tense का simple sentence है और ऐसे वाकियों को इंगलिस में translate करने का structure है इसका निया में सबसे पहले आपको subject लिखना है subject है we यानि हम लोग उसके बाद है जी है में से कोई एक रहेगा तो we के साथ हमेशा have रहता है उसके बाद negative is not लिखेंगे क्योंकि इस sentence में तो negative नहीं है तो हम लोग not नहीं लिखेंगे मतलब नहीं नहीं है तो not नहीं लिखेंगे उसके बाद verb का third form तो verb है eat और eat का third form होता है eaten हम लोग खा चुके हैं इसकी English होगी we have eaten दोस्तों आपको इस चैनल पर इसी तरह की छोटे छोटे वीडियो मिलती रहेगी जिसे से की आप थोड़े थोड़े समय में ही अपने English इंप्रूब कर सकेंगे